देखिए ये क्वेश्चन है आपका एग्जांपल नंबर 6.7। क्वेश्चन क्या कह रहा है, a wheel with 10 metallic spokes each 0.5 metre long is rotated with a speed of 120 revolution per minute. देखिए ये हमारा एक व्हील है जिसमें टोटल कितनी स्पोक्स हैं, 10 स्पोक्स है, 1 2 3 4 ऐसे करके 10 स्पोक्स हैं, ठीक है। उन इन स्पोक्स की जो लेंथ दे रखी है वो दे रखी है 0.5 मीटर। तो आप ये कह सकते हो कि ये जो व्हील है इसका रेडियस 0.5 मीटर है, ठीक है। Is rotated with the speed of 120 revolution per minute. तो उसके रोटेट होने की जो स्पीड दे रखी है वो है आपका 120 रिवोल्यूशन पर मिनट। इसका मतलब रिवोल्यूशन पर मिनट का मतलब ये है कि ये आपकी फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। तो सबसे पहले इसे रिवोल्यूशन पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो ये आपका हो जाएगा 120 रिवोल्यूशन डिवाइडेड बाय एक मिनट में कितना होता है 60 सेकेंड, तो 60 टू ज़ा 120, तो फ्रीक्वेंसी हो गया आपका 2 रिवोल्यूशन पर सेकेंड, ठीक है। समझ में आ गया इतना। अब देखो कोई भी व्हील अगर रोटेट कर रहा है तो उसके पास एंगुलर वेलोसिटी भी होगा। मान लो ये इस तरीके से रोटेट कर रहा है तो इसके पास ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी है। तो ये एंगुलर वेलोसिटी के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका 2 पाई इंटू फ्रीक्वेंसी। तो एंगुलर वेलोसिटी हो जाएगा आपका 2 पाई इंटू फ्रीक्वेंसी कितना है, 2 रिवोल्यूशन पर सेकंड। तो ये हो जाएगा आपका 2 इंटू 2 4 पाई रेडियन पर सेकंड, ठीक है। तो ये हमने एंगुलर वेलोसिटी कैलकुलेट कर दिया। अब देखिए बच्चों कोई भी, देखो इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं पहले। देखो क्या लिखा था कि a wheel is rotated in a plane normal to the horizontal component of earth magnetic field. वो कह रहा है कि अर्थ का जो magnetic field है ना, वो ये, वो ये कह रहा है कि व्हील जो रोटेट कर रहा है वो जिस प्लेन में रोटेट कर रहा है, मतलब वो प्लेन जो है अर्थ के magnetic field के नॉर्मल है। लेकिन अर्थ का जो magnetic field है वो कौन सा है, horizontal component of earth magnetic field की बात हो रही है, ठीक है। तो ये व्हील जो रोटेट कर रहा है, जिस प्लेन में रोटेट कर रहा है, वो प्लेन जो है अर्थ के magnetic field के नॉर्मल है। तो, तो देखो इसे समझो पहले, जैसे मान लो ये आपका व्हील है, तो अर्थ का जो magnetic field है वो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, ठीक है। तो ये मैंने अर्थ का magnetic field दे रखा है ऐसे हॉरिजॉन्टल, तो वो इस व्हील का जो ये प्लेन है ना इसके नॉर्मल है, मतलब ये व्हील क्या है, नॉर्मल है। तो वो magnetic field क्या कर रहा है, इसे ऐसे परपेंडिकुलरली क्रॉस करते हुए जा रहा है। बस इतना आपको नॉलेज में रखना है कि वो परपेंडिकुलरली क्रॉस कर रहा है। तो यहाँ पे देखो मैंने ये व्हील बना रखा है और इस व्हील को परपेंडिकुलरली क्रॉस करते हुए magnetic field जा रहा है यहाँ से, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, समझ गए होंगे आप। ये परपेंडिकुलरली magnetic field क्या कर रहा है, इसे क्रॉस कर रहा है। अब देखो इस magnetic field के अंदर ये जो स्पोक्स हैं ये क्या कर रही हैं, रोटेट कर रही हैं ऐसे। तो कोई भी रॉड अगर magnetic field में रोटेट करती है तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होने लगता है। उसी तरीके से ये जो स्पोक्स है ना बच्चों, ये जो स्पोक है इसमें भी ईएमएफ इंड्यूस हो रहा होगा। कितना ईएमएफ इंड्यूस हो रहा होगा उसके लिए जो फॉर्मूला होता है, जो इस स्पोक में जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा होगा उसके लिए फॉर्मूला होता है B omega R square divided by 2, ठीक है।
ईएमएफ इंड्यूस होने का मतलब ये है कि ये जो स्पोक है ना आपकी, ये अपने आप में बैटरी है, ये बैटरी की तरह बिहेव कर रहा है, ये अपने आप में एक बैटरी है, ये भी आपका अपने आप में एक बैटरी है, ये भी आपका अपने आप में एक बैटरी है। तो ये जितनी भी यहाँ पे स्पोक्स हैं ये क्या कर रही हैं, ईएमएफ इंड्यूस कर रही हैं, ठीक है। अब देखिए बच्चों, ये स्पोक अपने आप में अगर एक बैटरी है तो इसका ये नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पे होगा और ये आपका पॉजिटिव टर्मिनल होगा। अब देखो मुझे कैसे पता चला, देखो उसके लिए right hand thumb rule use किया जाता है। तो देखो जैसे ये आपका थंब क्या है, जिधर उसका मोशन हो रहा है वो ये थंब उस तरफ करना है आपको। इस वाली फिंगर का मतलब है magnetic field और ये आपकी करंट की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, ये वाली फिंगर, सेंटर फिंगर। तो देखो बच्चों, ये ऐसे एंगुलर उसकी वेलोसिटी ये है, इस तर, इस तरीके से वो रोटेट कर रहा है, तो उसका जो मोशन हो रहा है ना वो इस तरफ हो रहा है, मतलब इस वाली स्पोक का मोशन इस तरफ हो रहा है। तो जिधर मोशन हो रहा है ना उधर आप अपना थंब कीजिए, ये मैंने थंब कर दिया, और magnetic field अंदर की तरफ है तो magnetic field, ये आपका magnetic field है, थंब इधर कर दिया जिधर मोशन है। तो आपकी देखो ये जो सेंटर फिंगर है, सेंटर फिंगर किधर आ रही है, इस तरफ आ रही है, समझ में आ रहा है ना, इस तरफ आ रही है ये। तो इधर इसमें ये करंट का डायरेक्शन इस तरफ होगा, ये करंट का डायरेक्शन, मतलब ये, ये इस बैटरी के अंदर जो करंट होगा वो नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ होगा। देखो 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 ऐसा समझो, जैसे बच्चों ये आपकी बैटरी होती है ना, ये आपका सर्किट होता है इस तरीके से, ठीक है। तो ऐसे पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकल रहा है, ऐसे करंट जा रहा है, यहाँ नेगेटिव टर्मिनल में एंटर कर रहा है। तो इस बैटरी के अंदर जो करंट होता है वो नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ होता है। बैटरी के अंदर जो करंट होता है वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होता है। तो ये जो स्पोक है ये अपने आप में एक बैटरी है, तो इस बैटरी के अंदर जो करंट होगा ना वो इस डायरेक्शन में होगा, मतलब नेगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ होगा, ठीक है। उसी तरीके से बच्चों ये वाला स्पोक भी ईएमएफ उतना ही ईएमएफ इंड्यूस कर रहा होगा, तो इसके भी टर्मिनल इस, इस तरीके से इसकी पोलैरिटी होगी, इसकी पोलैरिटी भी इसी तरीके से होगी, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। तो ये भी उतना ही ईएमएफ इंड्यूस कर रहा होगा। लेकिन बच्चों अगर आप इन, इनके कनेक्शन को देखो ना तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है। देखो ये नेगेटिव इस नेगेटिव के साथ कनेक्ट है, नेगेटिव नेगेटिव के साथ कनेक्ट है, नेगेटिव नेगेटिव के साथ कनेक्ट है, पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ कनेक्ट है, ये पॉजिटिव इस पॉजिटिव के साथ कनेक्ट है, तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है। तो किसी भी पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए जो उसका इक्विवेलेंट ईएमएफ होता है ना वो एक सिंगल बैटरी के ईएमएफ के बराबर होता है, क्योंकि ये सभी बैटरी क्या है, आइडेंटिकल है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा ये आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन है और इसका जो इक्विवेलेंट ईएमएफ होगा एक सिंगल बैटरी के ईएमएफ के बराबर होगा, ठीक है। तो हम बस ये आपको इंड्यूस ईएमएफ एक, एक स्पोक में जो इंड्यूस ईएमएफ है ना बस उसी को आपको कैलकुलेट करना है, वही इसका इक्विवेलेंट ईएमएफ होगा। तो हमें क्या करना है, जस्ट यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है। अब देखो यहाँ पे जो अर्थ का जो magnetic field दे रखा था ना बच्चों, ये horizontal component of earth magnetic field, तो जो magnetic field दे रखा था 0.4 गॉस दे रखा था, ठीक है। और देखो वन गॉस टेन की पावर माइनस फोर टेस्ला, तो ये हो जाएगा आपका zero point four into ten की पावर माइनस फोर टेस्ला, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू पुट कर लेते हैं, तो magnetic field तो हो गया आपका zero point four into ten की power minus four tesla, angular velocity हो गया फोर पाई, मतलब थ्री पॉइंट फोर्टीन भी आएगा यहाँ पे पाई की वैल्यू, और ये आपका इसका रेडियस है, तो इसका जो रेडियस था वो कितना दे रखा था, रेडियस ये दे रखा था 0.5 मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा आपका 0.5 मीटर इंटू 0.5 मीटर डिवाइडेड बाई ये आ गया आपका 2। अब देखिए डेसिमल हटेगा, यहाँ 10 आ जाएगा, ये डेसिमल हटेगा, यहाँ 10 आ जाएगा, ये डेसिमल हटेगा, यहाँ कितना आ जाएगा, ये 10 आ जाएगा, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। तो देखो ये फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, और ये टू टू ज़ा फोर है ना, तो फोर के साथ ये कट जाएगा, ये आपका टू टू ज़ा फोर, ये आपका टू फाइव ज़ा टेन, इतना समझ में आ रहा है। तो ये कितना हो रहा है देखो थ्री पॉइंट फोर्टीन इंटू ये आपका टेन की power minus four divided by five. तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, देखो यहाँ पे तो ये डेसिमल आएगा फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव एट ज़ा फोर्टी, ठीक है। तो ये हो गया आपका zero point six two eight into ten की पावर माइनस फोर। फाइनली आप इसे साइंटिफिक फॉर्म में से लिख सकते हो six point two eight into ten की power minus one into ten की पावर माइनस फोर। तो ये, ये जो ई एम एफ आ रहा है बच्चों, जिसमें ई एम एफ इंड्यूस हो रहा है, वो हो रहा है आपका six point two eight into ten की पावर माइनस फाइव वोल्ट। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया है।